तो नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वारा हूँ Redmi Note 10S Mobile में एप कलोन कैसे कह जाता है यानि दोस्तो किसी भी एप को आप डबल कैसे करोगे इस मोबाइल में यही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वारा हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो यहाँ पास security नाम से दोस्तो एक app देखने को मिल जाएगे जैसा कि दोस्तो आप देख पा रहे हैं तो इस app को आप लोगों को open कर लेना है इस app को open होने के बाद दोस्तो उपर की तरफ थोड़ा scroll करेंगे अब दोस्तो यहाँ पर दिखे dual apps का दोस्तो option देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो इस पर आपको दोस्तो क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखे create लिखा हुआ है तो दोस्तो आपको इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तो जितनी भी app आपके mobile में है total दोस्तो यहाँ पर आ चुकी है तो दोस्तो जिस app को आप जो है double use करना चाहते हो तो दोस्तो वो app यहाँ से आप select कर लिए तो दोस्तों मैं एक जामपल के लिए दोस्तों यहां पर दिखें Amazon को डबल करूँगा यह रहा है Amazon उसके सामने टिक है टिक को इनेबल किया और उसके बाद यहां पर दिखें प्रोसेसिंग चले आपको जश्ट थोड़ी देर वेट कर लेना है उसके बाद दोस्तों यह एप स दिखा देता हूं यहीं पर कहीं होगी और दोस्तों यहां पर देखें एक एप दोस्तों इसमें है यह Amazon एक एप रहा और एक दोस्तों Amazon एप यह रहा तो इस प्रकास से इस मोबाइल में आप डबल एप कर सकते हो